पुपाल से एक अबर जहां नावालिगों के आफरण के मामने रुखने का नाम नहीं ले रही हैं 24 गंते में 9 नावालिगों का फरण हो चुका है एशबाग से 14 साल का दीपक 15 साल का फरहान लापता है टीजी नगर से 16 साल का आरेफ लापता है इशाटपुरा के 14 साल का सोहे लापता है बैरागर से 13 साल की खुश्पू लापता है टीमे बनाकर सभी बच्चों की तलाश पुलिस कर रही है लेकिन बड़ा सवाल ये कि 24 गंते में 9 बच्चे लापता हो जाते हैं और प्रशासन आखिर मौन कैसे हैं क्यों इतनी तेजी से कोई कारवाई नहीं होती कि इन बच्चों को ढूंडा जा सके 24 गंते में 9 नाबालिकों की लापता होने की खबर इशारा एक तरफ कि क्या कोई कैंक सक्री है है गुपाल में जिसकी बज़र से एक के बाद एक 14 से 15 साल तक के बच्चे गायब हो रहे हैं बड़ी खबर आपको बता दें आखिर कौन है जो इन बच्चों को गायब कर रहा है क्यों आखिर इनके लापता होने की खबर आ रही है और ये बच्चे किस तरहें से गायब हुए हैं क्या इनके गायब गुने की जो स्टोरी है वो एक तरहें की है तमाम सवालाब रिजवान हमारे साथ बने हुए है 24 गंटे में नावालिकों की अफरन की खबरे आती है रिजवान और प्रशासन की तरफ से किस तरह से घुने की कारवाई की जा रही है कौनसी ऐसी कारवाई जसे हम अंदाजा लगा चकी कि अधाली कि गंभीरता से इस मामले में धुनने की कोशिश कर रहा है परिवार वालों से लगतार पुलिस संपक कर रहे हैं परिवार वालों से लोगों से पूर्साज करें पुलिस के मात्यम से बच्चों की तलाज कर रही है लेकिन अभी पुलिस को किसी पी तरह कोई सफलता नहीं में लिए अभी तरह कर रहे हैं अभी तरह को बेचने के भी मादे सामने आएं लेकिन अभी तरह कोई भटना काम नहीं आई इन बच्चों दिखाक्ति बिल्कुल बहुत शुक्रिया जनकारी के लिए रिजवान लेकिन एक बड़ी खबर आपको बता दें शामिल है प्रियानशी भी शामिल है इस पर खुश्पू भी शामिल है जो बारागर से गायब ही तेरह साल की बच्ची